दोस्तों, अगर आप भी अपने फ़ोन की हीटिंग प्रॉब्लम से परेशान हैं और आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है, काफ़ी ज़्यादा हीट होता है, तो ऐसे में दोस्तों आज हम आपके स्मार्टफोन की चार ऐसी सेटिंग्स के बारे में बताएंगे जिन्हें अगर आप फॉलो कर लेते हैं और उन सेटिंग्स को जैसा कि हम इस video में बताएंगे ध्यान से देखकर वैसा ही करते हैं तो friends आज की video देखने के बाद आपके फ़ोन की हीटिंग प्रॉब्लम हो, हैंगिंग प्रॉब्लम हो, वो सारी प्रॉब्लम हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी और फिर लाइफ में, ज़िंदगी में कभी भी आपका फ़ोन हैंग नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, अक्सर हर तीसरे यूजर के साथ ये प्रॉब्लम आती है और इसके जिम्मेदार भी हम खुद होते हैं, क्योंकि हम अपनी डिवाइस का सही से ध्यान नहीं दे पाते हैं, उसका केयर नहीं रख पाते हैं और कुछ ऐसी बेसिक्स चीज़ें होती हैं जिन्हें हम फॉलो नहीं करते हैं, जिससे हमारा स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, हैंग होने लग जाता है और हमारे स्मार्टफोन की लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। तो दोस्तों आज की video आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, आप लोग इस video को एंड तक जरूर देखिए और अगर आप इस video को देखकर हम जो सेटिंग्स बताएंगे उन्हें फॉलो करते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। दोस्तों video में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारी इस video को लाइक नहीं किया, सबसे पहले आप इस video को लाइक कर दीजिए और अगर फर्स्ट टाइम channel पर आए video देख रहे हैं तो इस लाल बटन को प्रेस करके हमारे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में चले जाना, कमेंट बॉक्स में आपका जो भी फ़ोन है आपको अपने फ़ोन का नेम लिख दे देना है। आप जिस भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हैं आप वो उस कंपनी का नेम लिख दे देना है ताकि हमको पता चल सके कि आप किस कंपनी का फ़ोन यूज़ करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इतना काम करने के बाद अब मैं आपको आपके मोबाइल की पहली सेटिंग के बारे में बताता हूं जिससे आपका phone heat होने की एक वजह सबसे ज़्यादा हो सकती है। तो दोस्तों पहली सेटिंग को करने के लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है और आप जैसे अपने मोबाइल की सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक नीचे चले आना और आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी है यहाँ पर लोकेशन का। तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। अब जब यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, सबसे ऊपर में देख रहे हैं इम्प्रूव एक्यूरेसी, तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको दो सेटिंग्स देखने को मिल जाएंगी, वाईफाई स्कैनिंग, ब्लूटूथ स्कैनिंग। तो दोस्तों आपके फ़ोन में ये दोनों सेटिंग्स ऑन होंगी। अब दोस्तों आपको करना क्या है कि सबसे पहले तो आपको इन दोनों सेटिंग्स को हमेशा ऑफ करके रखना है। इसका काम क्या होता है दोस्तों कि हम सभी अपने फ़ोन में वाईफाई यूज़ करते ही रहते हैं, अक्सर वाईफाई यूज़ करते हैं और ब्लूटूथ का भी उपयोग पर डे एक दो बार ज़रूर करते हैं। फिर चाहे अब तो ज़्यादातर लोग चूँकि हेडफोन आ गए हैं तो ऐसे में हेडफोन के थ्रू ब्लूटूथ का उपयोग सभी लोग करते हैं, हम आप क्या सभी लोग। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप इस सेटिंग्स को ON रखते हैं तो ये जो आपका जो है सारा डेटा होता है वो जो है लोकेशन के थ्रू सर्वर पर डाउनलोड होता है और स्कैन हुआ करता है।
तो ऐसे में आपके जो सीपीयू होता है मोबाइल फ़ोन का, स्मार्टफोन का, उस पर इतना ज़्यादा लोड पड़ जाता है कि आपका मोबाइल गर्म होने लग जाता है। और फिर जब आप ब्लूटूथ बंद कर देते हैं या वाईफाई बंद कर देते हैं और आपकी ये दोनों सेटिंग्स ऑन रहती हैं, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा देर तक उस पर लोड रहता है और काफ़ी लॉन्ग टाइम तक आपका मोबाइल हीट बना रहता है। इससे आपके सीपीयू पर कभी भी बेवजह लोड नहीं पड़ेगा और आपका फ़ोन कभी भी गर्म नहीं होगा। तो दोस्तों ये पहली सेटिंग थी। अब बात करते हैं अपने मोबाइल की दूसरी सेटिंग के बारे में, जिसे ON करने से आपके मोबाइल की हीटिंग और हैंगिंग प्रॉब्लम भी दूर हो जाएगी। तो दोस्तों दूसरी सेटिंग करने के लिए आपको एक बार फिर से अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है और सेटिंग में जब जाएंगे, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि आप किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हो, हम जिन सेटिंग्स के बारे में आपको बता रहे हैं ये सारी सेटिंग्स हर मोबाइल फ़ोन में मौजूद होती हैं। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा डिवाइस केयर का, तो सिंपली आपको इस डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको यहाँ पर बैटरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो सिंपली आपको बैटरी वाले ऑप्शन पर चले जाना है। अब दोस्तों जब आप बैटरी वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा ऐप पावर मैनेजमेंट का, तो सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगी एडेप्टिव बैटरी, तो आपको इस सेटिंग को इस तरह से ON कर देना है। अब दोस्तों इस सेटिंग को करने से ON क्या होगा कि सबसे बड़ा एक फ़ायदा यह होगा कि जब आप अपने मोबाइल को यूज़ नहीं कर रहे होंगे, यानी कि जब आपका मोबाइल फ़ोन स्लीप मोड में होगा, बैकग्राउंड में होगा, तब कोई भी एप्लीकेशन जो है बैकग्राउंड में रन नहीं करेगी और आपकी बैटरी पर बिल्कुल भी लोड नहीं पड़ेगा। सो friends, तीसरी सेटिंग को करने के लिए आपको एक बार फिर से अपने मोबाइल की सेटिंग पर चले जाना है और सेटिंग में जाने के बाद आपको एक बार नीचे चले आना है और नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फिर से एक बार डिवाइस केयर का, तो सिंपली आपको डिवाइस केयर वाले ऑप्शन में चले जाना है। तो इस तरह से आप जैसे ही डिवाइस केयर वाले ऑप्शन पर चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्टोरेज वाला, तो आपको इस स्टोरेज वाले ऑप्शन में चले जाना है। अब दोस्तों जब आप स्टोरेज वाले ऑप्शन को ओपन करेंगे तो आपको ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी, लेकिन आपको यहाँ पर एक सेटिंग ढूंढ लेनी है स्टोरेज बूस्टर का, ये आपको सबसे ऊपर मिल जाएगी और सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी सारी डिटेल्स जो है यहाँ पर आ जाती है। तो यहाँ पर कौन सी फाइल कितना ज़्यादा आपकी एमबी खर्चा कर रही है और कितना ज़्यादा लोड पड़ रहा है। तो यहाँ पर जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि डिलीट सेव एपीके फाइल्स, तो यहाँ पर तीन सौ चौवन एमबी की फाइल्स हैं जो कि बेवजह पड़ी हुई हैं और ये हमारे फ़ोन पर काफ़ी ज़्यादा लोड डालती हैं। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको फ्री अप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से आपको इसे फ्री कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको आपको करने से आपकी डुप्लीकेट इमेज डिलीट हो जाएंगी और आपके जो अननेसेसरी एप्लीकेशंस होंगे वो भी डिलीट हो जाएंगे। तो आपको कंफर्म कर देना है और आप देख सकते हैं यहाँ पर चार सौ उनहत्तर एम बी मेमोरी हमारी फ्री हो चुकी है दोस्तों।
तो ऐसा करने से आप देख सकते हैं हमारा क्लियर हो चुका। उसके बाद दोस्तों आपको बैक चले आना है और यहाँ पर आपको नीचे एक सेटिंग मिल जाएगी ऑटो डिलीट अननेसेसरी डाटा, तो इसे आपको हमेशा ON करके रखना है दोस्तों। इसे ON करने से एक फ़ायदा ये होगा कि आपके फ़ोन में बहुत सारा ऐसा अननेसेसरी डाटा, अनावश्यक डेटा होता है जो बेवजह इकट्ठा हुआ पड़ा रहता है। तो अगर आप इस सेटिंग को ON कर लेंगे तो ये ऑटोमेटिक उस डेटे को रिडक्ट करके डेटा को सारा डिलीट कर देगा जो आपकी ज़रूरत का नहीं है, आपके काम का नहीं है। तो ऐसा करने से friends आपके मोबाइल की हीटिंग और हैंगिंग प्रॉब्लम भी काफ़ी हद तक दूर की जा सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं अपने मोबाइल की चौथी ट्रिक की, जो मैंने बताया था कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों चौथी ट्रिक करने के लिए आपको अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना और प्ले स्टोर में आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेनी है। आप देख सकते हैं डिवाइस हीट कूलिंग मास्टर। दोस्तों आपको सेम ऐसे ही अपने प्ले स्टोर के सर्च बार में सर्च टाइप करना है डिवाइस हीट कूलिंग मास्टर। तो इस तरह से आप जैसे सर्च करेंगे एप्लीकेशन ओपन होकर आ जाएगी। आपको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है और आप जैसे एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से स्क्रॉल करके चले जाना है और आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्टार्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। तो सिंपली आपको स्टार्ट पर क्लिक करना, कुछ परमिशंस मांगेगा तो आपको परमिशंस को अलाउ कर देना है इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको इस तरह चले आना है और आपको सेटिंग में वो ऑप्शन ढूंढ लेना है एप्लीकेशन का नाम। तो सबसे ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पर कूलर मास्टर लिखा हुआ, तो इसको आपको परमिशन इस तरह से दे देनी है। उसके बाद आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों आप जैसे ही बैक चले आएंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, पावर सेवर और हाई परफॉर्मेंस। तो आपको हाई परफॉर्मेंस पर क्लिक कर देना है, उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, maximum battery life, optimise battery health. तो आपको सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको थोड़ी देर वेट कर लेना और फिर ये आपके सारे फ़ोन में जो भी एप्लीकेशंस हैं उन्हें ये अपने आप स्कैन कर लेगा और साथ ही उन एप्लीकेशंस को अपने आप ही क्लीन कर देगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको थोड़ी देर वेट कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन अपना काम खुद करती रहेगी और आपके सारे सीपीयू को जो है देख सकते हैं जितना भी लोड पड़ता होगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर ऐप्स क्लोज हो जाएंगे। तो उसके बाद आपको फिनिश पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों ये आपके मोबाइल की कुछ ऐसी सिंपल सी ट्रिक्स हैं जिन्हें अगर आप अपने मोबाइल में फॉलो करते हैं तो आप अपने मोबाइल की हीटिंग प्रॉब्लम से बच सकते हैं और अगर आपका phone garm Hota Hai, हीट होता है तो उससे आपको छुटकारा मिल सकता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए, आपका दिन शुभ हो।